MOVIE की शुरुआत सीरियन डिजर्ट के एक जगह से होती है, जहां कुछ vampire आते हैं हेलीकॉप्टर से और वीरान जगह के अंदर जाते हैं। जो लेडी हमें देखने को मिलती है उसका नाम टनिका टेलोस रहता है और बाकी जो तीन लोग रहते हैं उनमें से एक का नाम जार्को ग्रिमविड रहता है और वो सब एक पाँच हजार साल पुराने Dracula के तलाश में आते हैं, जो उन सब में वो पहला vampire था। वो उसे खोज भी लेते हैं। उसके बाहर आने के बाद सीन शिफ्ट होके दो आदमी को टीवी शो पे दिखाया जाता है। एक का नाम डॉक्टर एडवर्ड वेंस रहता है और दूसरे वाले का नाम चीफ मार्टिन ब्रीडे रहता है। वो vampire के टॉपिक पे डिस्कशन कर मजाक उड़ा रहे होते हैं। उसके बाद हमें अपना हीरो Blade दिखाया जाता है, जो vampire के पीछे मारने के लिए जा रहा होता है और उन्हें भगा भगा कर मारता है। पर यहाँ एक ट्विस्ट होता है, जिसे vampire समझकर मारता है वो एक नॉर्मल ह्यूमन निकलता है, पर वो उनके लिए काम करता है और उसकी मरने वाली वीडियो डैनिका शूट कर रही होती है दूर से ही और उसके मरने के बाद पुलिस भी वहां आ जाती और Blade वहां से भाग निकलता है। तभी डैनिका को Blade वाला वीडियो वायरल करते हुए दिखाया जाता है और दूसरी ओर Blade अपने सेफ प्लेस पे पहुंचता है, जहां whistler से उसकी बात होती है और whistler उसे समझाता है कि जो अभी हुआ वो थोड़ा पेचीदा है, क्योंकि vampire के मरने पे सिर्फ राख रहता है पर ह्यूमन के मरने पे बॉडी और एक सीरम का नया डिवाइस देता है जो इंजेक्ट करने के बजाय डायरेक्ट इनहेल करना पड़ता है। तभी पुलिस वालों को Blade के लिए शूट एट साइट का ऑर्डर मिल जाता है। दूसरी ओर डनिका को अपने साथियों के पास आते हुए दिखाया जाता है, जहां वो Dracula जो ड्रेक नाम से जाना जाता है वो उसके पास जाती है तो ड्रेक कहता है तुम्हें मुझे नहीं जगाना चाहिए था। तब डनिका कहती है उससे कि उसकी मदद चाहिए। तब कहता है कि वो उसकी मदद क्यों करे। तब डनिका कहती है इंसानों के पास उनका एक हंटर है। तभी ड्रेक कहता है ओ उसे मारने के लिए मुझे लाए हो। उसके बाद whistler को एक न्यूज़पेपर खरीदते हुए दिखाया जाता है, जहां पुलिस भी उसका पीछा करती है और जब whistler Blade को वो न्यूज़पेपर दिखा रहा होता है उसके बाद कुछ vampire को रेलवे स्टेशन पर लोगों को छेड़ते हुए दिखाया जाता है, जहां एक लेडी एक बच्चे के साथ ट्रेन पकड़ने के लिए स्टेशन पे जाती है और वो vampire उसके पीछे जाते हैं। तभी उन्हें शौक लगता है जब वो उसे पकड़कर ब्लड पीने का ट्राई करते हैं और बच्चे के बजाय डॉल रहता है। ये पता चलने पे अचानक से वो उन्हें मारती है और एक एक करके और सबको मार देती है। उसका नाम abigail whistler रहता है, जो whistler की बेटी रहती है। उसके बाद Blade को ध्यान करते हुए दिखाया जाता है, जहां दूसरी ओर whistler बैठा रहता है। तभी कुछ आवाज आने पे whistler रिएक्ट करते हुए एक गन लेके वहां से बाहर आता है। तभी Blade वहां खड़ा रहता है और उसे पूछता है तो पता चलता है कि पुलिस वहां आ चुकी है और वैसे ही पुलिस चारों तरफ से इंटर होती है और दोनों सबको मारते हुए आगे बढ़ते चले जाते हैं, जहां whistler अपनी कंप्यूटर को सेल्फ डिस्ट्रक्ट करते हुए आगे बढ़ता है और Blade उन सबको मारते हुए जा रहा होता है। तभी whistler को गोली लगे होने के कारण वो एक जगह बैठा रहता है और जब पुलिस वहां आती है तो उसके हाथ में बॉम्ब देखकर वहां से भागती और वैसे ही ब्लास्ट होता है और सब बाहर की ओर फेंका जाते हैं, जहां Blade ये देखकर चिल्लाता है, पर पुलिस से घिरे रहने के कारण वो अपने आप को सरेंडर कर देता है। उसके बाद दो एजेंट को Blade से पूछताछ करते हुए दिखाया जाता है, जहां Blade उन्हें vampire के बारे में बताते हैं, पर वो दोनों उसका मजाक उड़ाते हैं। तभी डॉक्टर एडगर वहां आता है जो उसे अपने कंट्रोल में ले लेता है Blade को साइको कह के एक एजेंट के साथ, और उसे एक इंजेक्शन देता है जो उसे मदहोश कर देती है। तभी वो Blade को बताता है कि वो भी vampire के लिए काम करता है। उसके बाद डनिका को अपने साथियों के साथ आते हुए दिखाया जाता है, जहां वो सब Blade को कहते हैं अब तुम्हें कौन बचाएगा। तभी एक ग्लास टूटता है और hannibal किंग नाम का एक आदमी अंदर आता है और Blade को उसका सीरम देता है जिससे कि वो होश में आ जाए। और जब तक वो उन सबको मार रहा होता है, जब Blade उठता है तो सब वहां से भाग जाते हैं और तभी Blade hannibal के साथ वहां से निकलता है, जहां पुलिस वालों से सामना होता है जो उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं। तभी whistler की बेटी abigail की एंट्री होती है। वो सब आगे बढ़ चले जाते हैं, पर चारों तरफ से घिरे रहने के कारण जहां एक तरफ vampire रहते हैं और दूसरी तरफ पुलिस वाले। तभी Blade वहां से चला जाता है तो hannibal और abigail डिसाइड करते हुए वहां से निकलते हैं सबको मारते हुए। और जब बाहर पहुंचते हैं तो वहां से Blade ऊपर से कूद के आता है और कहता है माफ करना, मैं अपना स्वाड भूल गया था। तभी बहुत सारे पुलिस वाले वहां आ जाते हैं तो वैसे ही hannibal का साथी गाड़ी लेके आता है और वो सब Blade के साथ वहां से निकल जाते हैं और सब पहुंचते हैं hannibal के सेफ प्लेस पे, जहां वो सब की एक टीम होती है जो vampire से लड़ती है और वो सब अपने आप को बुलाते हैं नाइट स्टॉकर। तभी Blade कहता है ये क्या मजाक लगता है तुम्हें, तुम लोगों की एज ही कितनी है। तब hannibal अपना टैटू दिखा के कहता है मैं पहले उन सब में से था, पर समरफील्ड के बनाए क्योर से ठीक हो गया। और कहता है वो Blade की मदद करना चाहता है इस लड़ाई में, क्योंकि उनके मुताबिक vampire ने अपने जाति के पहले vampire जो लगभग पाँच हजार साल पुराने हैं उसे उन लोगों ने जगा दिया है। तभी सीन शिफ्ट होकर दिखाया जाता है कि डैनिका अपने साथियों के साथ बात करते रहती है कि कैसे उसने Blade को पकड़ ही लिया था अगर hannibal बीच में ना आता तो। तभी वहाँ ड्रेक आता है और उनसे कहता है अब टाइम आ गया है कि मैं इस खेल में शामिल हूँ। उसके बाद ड्रेक को डे टाइम में रोड पे चलते हुए दिखाया जाता है, जहां वो एक Dracula शॉप देख के अंदर जाता है, जहां Dracula का मजाक बनता देख वो उन्हें मारता है, उनके ब्लड चूसता है। उसके बाद और बाकी सबको दिखाया जाता है जहां वो समरफील्ड के पास आते हैं, जहां Blade को पता चलता है एक डीएनए बेस्ड बायोलॉजिकल वेपन के बारे में जो पूरे vampire को एक शॉट में खत्म कर देगा। पर यहाँ एक प्रॉब्लम रहता है कि जो उन्हें इसे ट्रिगर करने के लिए Dracula मीन ड्रेक की ब्लड की जरूरत होगी, क्योंकि वो उन सब में पहला था तो उसका ब्लड प्योर होगा इन सब vampire में से। उसके बाद वो डिसाइड करते हैं ड्रेक को ढूंढने के लिए। तभी वो सब अपने एक वेपन एक्सपर्ट के पास जाते हैं जिसका नाम हेडगेस रहता है। वो अपना वेपन दिखाता है और तभी तीनों को साथ में ड्रेक को ढूंढते हुए दिखाया जाता है। जहां एक आदमी को जब वो लटका रहे होते हैं तभी उसका फोन आता है। उस कॉल पे डॉक्टर एडगार्ड रहता है और ये पता चलते ही Blade उसे छोड़ वहां से चल देता है और वो तीनों पहुंचते हैं एडगार के ऑफिस में, जहां वहां के गार्ड को मारते हुए आगे बढ़ते हुए जब पहुंचते हैं उसके ऑफिस में तो पता चलता है कि एडगार मरा पड़ा है और जो सामने खड़ा रहता है वो और कोई नहीं ड्रेक रहता है और वो hannibal का सहारा लेके उसे मार कर वहां से भाग जाता है और Blade उसका पीछा करता है पर वो वहां से भाग निकलता है। तभी hannibal को abigail रेस्क्यू करती है और उसके बाद उसे अपने सेफ प्लेस पे पड़े टीवी देखते हुए दिखाया जाता है, जहां Blade और abigail आते हैं तो वो उन दोनों से मजाक करता है। उसके बाद डनिका को ड्रेक के साथ दिखाया जाता है, जहां वो उसे क्रॉस के बारे में पूछता है तो वो बताती है कि ये एक आदत है क्योंकि वो vampire बनने से पहले एक चर्च में काम करती थी। तभी ड्रेक बताता है कि जब जीसस को फांसी हो रही थी तभी वो वहां खड़ा था और उसे कहता है ये उतार दो और देखो मैं तुम्हें क्या बनाता हूँ। तब डनिका को वो क्रॉस उतारते हुए दिखाया जाता है। उसके बाद वो उसे बाइट करने लगता है। तभी Blade को सीरम लेते हुए दिखाया जाता है तो समरफील्ड की बेटी जोई आती है और Blade से पूछती है उसके सीरम के बारे में, तो Blade कहता है कि मेरे अंदर कुछ बुरा है जो इसे बाहर आने से रोकता है। तभी जोई कहती है आप अच्छे बने क्यों नहीं रहते हैं, तो Blade कहता है क्योंकि ये दुनिया अच्छी नहीं है। उसके बाद समरफील्ड को abigail और Blade को vampire के एक ठिकाने के बारे में पता चलने का बाद बताती है। उसके बाद Blade और abigail वहां जाने का डिसाइड करते हैं और जब एजेंट मार्टिन को एक vampire के साथ उस प्लेस पे आते हुए दिखाया जाता है जहां Blade उनका इंतजार कर रहा होता है, तभी Blade उसे वो प्लेस खोलने के लिए कहता है जहां वो अंदर जाते ही शॉक हो जाते हैं जब उन्हें पता चलता है कि vampire ने एक पूरा ब्लड हार्वेस्टिंग सेंटर बना रखा है ह्यूमंस को कैद करके। ये वो लोग होते हैं जो अनाथ होते हैं या जिनका कोई नहीं होता है। तभी Blade उसे मार के वो सेंटर बंद करा देता है और वहां से दोनों चले जाते हैं। उसके बाद hannibal के पास whistler को दिखाया जाता है पर वो ड्रेक रहता है। उसके बाद समरफील्ड को अपनी बेटी जोई के साथ दिखाया जाता है जहां जोई बताती है कि सारी लाइट फ्लक्चुएट हो रही है। तभी समरफील्ड सिचुएशन को भापते हुए जोई को कहती है तुम्हें जाके छुपना होगा जैसा हमने डिसाइड किया था पहले, और कुछ भी हो जाए बाहर मत आना। और जोई को वहां से भेज के जब अंदर अपने साथियों को खोजते हुए आती है तो उसके पीछे ड्रेक खड़ा रहता है और तभी जोई को समरफील्ड की आवाज सुनाई देती है। उसके बाद जोई जब आगे की ओर बढ़ रही होती है वैसे ही एक हाथ उसके तरफ बढ़ते हुए दिखाया जाता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और Blade और abigail को वहां आते हुए दिखाया जाता है, जहां वो सिचुएशन को देखते हुए तुरंत action में आते हैं और जब अंदर जाते हैं तो देखते हैं सारे साथी मरे पड़े हैं, समरफील्ड को बाइट करके टांगे रहते हैं, जहां ये सब देख abigail इमोशनल होकर चिल्लाने लगती है। उसके बाद hannibal को डनिका के कैद में दिखाया जाता है, जहां उसके साथी जारको और दूसरे भी रहते हैं जो उसे Blade के बारे में पूछ रहे होते हैं और hannibal उन्हें नहीं बताता है तो डनिका उसे धमकी देती है कि वो उसे बाइट करके उसे ब्लड का प्यासा बनाकर कुछ दिन, और तभी ड्रेक जोई को लेकर वहां आता है और वो कहती है कि इस बच्ची को छोड़ दूंगी। तभी hannibal मजबूर हो जाता है। उसके बाद abigail को अपने वेपन को और भी अच्छा बना रही होती है तो Blade वहां आता है और कहता है अपने आप को कमजोर मत होने दो, इसे अपनी ताकत बनाओ। तभी abigail अपनी एरो की स्पीड पे काम करते हुए दिखाया जाता है। तभी एक आदमी वहां आता है जो उन्हीं का आदमी रहता है और वो Blade abigail को दूसरे सेफ प्लेस पे ले जाते हैं, जहां उन्हें समरफील्ड का रिकॉर्ड किया हुआ वीडियो देखने को मिलता है। उस वीडियो से पता चलता है कि जो बायो वेपन के बारे में पहले बात वो कर रही होती है वो तैयार रहता है, पर अभी टेस्ट नहीं हुआ रहता है क्योंकि ड्रेक का ब्लड सैंपल नहीं मिला था। जहां ये भी उन्हें पता चलता है कि इसे यूज करने पे शायद Blade भी ना बच पाए क्योंकि वो भी एक vampire है, पर इसके चांसेस 50-50 हैं। और इसके बाद उन्हें वो बायो वेपन मिलता है। दूसरी ओर ड्रेक को जोई से बात करता है कि वो उसे जिंदगी भर के लिए ऐसा गिफ्ट देगा जो वो बच्ची बनी रह सकती है। तो जोई कहती है कि उसके दोस्त उसे मारने के लिए आ रहे हैं। तभी Blade और abigail को फाइट के लिए वेपन्स प्रिपेयर करते हुए दिखाया जाता है और वेपन प्रिपेयर करने के बाद वो अपने बाइक से वहां से निकलते हैं, जहां दूसरी ओर डैनिका और उसके साथी hannibal को टॉर्चर कर रहे होते हैं और कह रहे होते हैं तुम्हें बचाने यहाँ कोई नहीं आएगा। तब hannibal कहता है तुम्हें ये गलत फहमी है, वो यहाँ आ चुके हैं और ये जो तुम्हें सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है ये उसी की साइन है। तभी वहाँ Blade की एंट्री होती है और वो जारको को मारता है, जिससे कि वो डोर तोड़ के बाहर फेंका जाता है। ये देख डेनिका और दूसरे वहाँ से भाग जाते हैं और Blade वहाँ से आगे बढ़ता है सबको मारते हुए। तभी abigail की एंट्री होती है। वो hannibal को आजाद कर उसके वेपन्स उसे देती है और फाइट करने के लिए वो भी वहां से निकल के सबको मारने लगती है। तभी Blade भी आगे बढ़ते जा रहा होता है जैसे जैसे लोग उसके तरफ आ रहे होते हैं और abigail को जोई मिल जाती है, जहां वो उसे वहां से आजाद करके निकाल देती है। तभी hannibal का सामना वहां के vampire डॉगी से होता है, जहां वो उन सब से पीछा छुड़ाते हुए भाग रहा होता है और उन्हें बिल्डिंग से नीचे गिरा देता है अपने पीछे भगा के। तभी वहां को आता है और दोनों में फाइट स्टार्ट होती है और वैसे ही Blade को ड्रेक के सामने दिखाया जाता है और hannibal और Blade को अपने अपने अपोनेंट से फाइट करते हुए दिखाया जाता है और abigail भी आगे मारते हुए बढ़ते रहती है जो उसके रास्ते में आते हैं और एक स्पॉट की तलाश में रहती है जहां से वो ड्रेक को वो बायो वेपन वाला तीर मार सके, पर डेनिका उस पर फायरिंग करने लगती है। तभी hannibal जार्को को वहां से मार कर निकलता है, जहां वो देखता है कि डेनिका abigail पे फायरिंग कर रही होती है तो वो उसे उसके साथ फाइट करके बजाय रखता है। दूसरी ओर ड्रेक Blade पे भारी पड़ रहा होता है और ड्रेक को अपने रियल रूप में आते हुए दिखाया जाता है। तभी abigail अपना स्पॉट चुन के जब ड्रेक को मारती है तो वो उस एरो को पकड़ लेता है और फेंक देता है। तभी वो उसे दूसरा एरो भी मारती है। इसी दौरान Blade को वो बायो वेपन वाला एरो उठाकर ड्रेक के बॉडी में डाल देता है, जहां उसका असर स्टार्ट हो जाता है और ड्रेक कमजोर होकर गिर जाता है और उसके बाद वहां के सारे vampire को तड़पते हुए दिखाया जाता है। तभी डेनिका जब hannibal को मारने वाली रहती है वैसे ही वो बायो वेपन हवा में घुल के उसे मार देता है। तभी ड्रेक को मरते हुए दिखाया जाता है, जहां वो Blade को देख के कहता है ये हंसने की बात है, मेरे लोग इतने दिनों तक एक न्यू काइंड के vampire बनाने में लगे रहे पर यहाँ ऑलरेडी पहले से एग्जिस्ट करता है। और ये भी कहता है कि तुम अच्छा लड़े, मैं इसका सम्मान करता हूँ, पर आज नहीं तो कल प्यास ही जीतेगा और ये कह के मर जाता है। तभी सन निकलते हुए दिखाया जाता है और vampire की बॉडी जल जाती है और उसके बाद Blade और ड्रेक को वहाँ पड़े रहते हैं। तभी हमें लगता है कि Blade भी मर गया और hannibal और abigail वहाँ आते हैं। उसके बाद पुलिस को वहाँ आते हुए दिखाया जाता है, जहाँ Blade वहाँ पड़ा रहता है और उसके बाद सीन शिफ्ट होके Blade के पोस्टमार्टम का सीन दिखाया जाता है, जहां Blade को होश आता है और वो खड़ा हो जाता है। तभी MOVIE का द एंड हो जाता है।